हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है mrinal ghosh और इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे कैसे हम बहुत ही आसान तरीका से ऑनलाइन में LIC policy का स्टेटस चेक कर सकते हैं। यानी LIC policy का पूरा डिटेल्स हम यहाँ से पता कर सकते हैं। उसके साथ साथ LIC policy premium कितना ड्यू है वो भी हमको इधर से मिल जाता है। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको कोई भी एक ब्राउज़र से गूगल पे जाना पड़ेगा। गूगल पे चला जाएंगे तो नीचे हमको सर्च बार दिखेगा। वही सर्च बार में जाके हमको लिखना पड़ेगा LICI। LICI लिख के सर्च करने से पहला वाला जो लिंक इधर आ जाएगा licindia.in, वही लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो life insurance corporation of India का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इधर पहला वाला जो लिंक दिख रहा है licindia.in, वही लिंक पे क्लिक कर देंगे। वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो LIC का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो देखिए इधर life insurance corporation of India का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया। तो इधर हमको थोड़ा नीचे आना पड़ेगा। नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा पे प्रीमियम ऑनलाइन। वही पे प्रीमियम ऑनलाइन के अंदर हमको दो ऑप्शन मिल जाएगा, पे डायरेक्ट विदाउट लॉगिन और दूसरा मिलेगा थ्रू कस्टमर पोर्टल। तो हमको क्या करना पड़ेगा, pay direct without login option पर क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, pay direct without login option पर क्लिक कर देंगे। तो ऐसा एक पेज आ जाएगा पे डायरेक्ट का। तो इधर देखिए पे डायरेक्ट दिख रहा है, नो रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड, कोई भी रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं है। और नीचे मेरे को एक ड्रॉप डाउन लिस्ट दिखेगा, वही ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक कर देंगे तो पहला वाला जो ऑप्शन दिखेगा रेनुअल प्रीमियम और रिवाइवल, वही ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, रेनुअल प्रीमियम और रिवाइवल ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर प्रीमियम पेमेंट का पेज आ गया। तो इधर नीचे मेरे को प्रोसीड ऑप्शन दिखेगा, वही प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो देखिए इधर हमको कुछ बेसिक डिटेल्स डालना पड़ेगा। इधर हमको सबसे पहले पॉलिसी नंबर डालना पड़ेगा। पॉलिसी नंबर डालने के बाद इंस्टॉलमेंट प्रीमियम विदाउट टैक्स डालना पड़ेगा। उसके बाद हमको डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद ईमेल आईडी डालना पड़ेगा। ईमेल आईडी डालने के बाद मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। तो इधर हमको पूरा फिलअप करना पड़ेगा। पूरा फिलअप करने के बाद नीचे आ जाएंगे तो I agree का लेफ्ट साइड में एक बॉक्स दिखेगा, वही बॉक्स पे क्लिक करना पड़ेगा। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद नीचे राइट साइड में सबमिट ऑप्शन दिखेगा, वही सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इधर हमको सबसे पहले पूरा फिलअप करना पड़ेगा। तो देखिए इधर हम पूरा फिलअप कर दिया। पूरा फिलअप करने के बाद नीचे आ जाएंगे। नीचे आ जाने के बाद I agree का लेफ्ट साइड में जो बॉक्स दिख रहा है वही बॉक्स पे क्लिक करना पड़ेगा। बॉक्स पे क्लिक कर देंगे। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट कर देंगे तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा जिधर हमको पूरा डिटेल्स दिखेगा। तो देखिए इधर सबसे पहले नाम दिखेगा, उसके नीचे पॉलिसी नंबर दिखेगा, उसके राइट साइड में ड्यू फ्रॉम ड्यू टू दिखेगा, उसके राइट साइड में प्रीमियम अमाउंट दिखेगा, कितना प्रीमियम अमाउंट है। उसके नीचे हमको लेफ्ट साइड में टोटल इंस्टॉलमेंट कितना ड्यू है वो भी हमको दिख जाएगा। उसके राइट साइड में टोटल प्रीमियम कितना है दिखेगा, उसके नीचे जीएसटी दिखेगा, लेट फी रहेगा तो लेट फी भी दिखेगा।
उसके नीचे टोटल अमाउंट कितना पेबल है वो हमको दिख जाता है। अभी नीचे राइट साइड में जो प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है उसमें क्लिक करके हम चाहे तो प्रीमियम पेमेंट भी कर सकते हैं ऑनलाइन में। तो ऐसे ही हमको बहुत ही आसान तरीके से पॉलिसी नंबर डाल के पॉलिसी का पूरा स्टेटस मिल जाता है। I hope मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो के साथ। जय हिंद।